नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम रुचिरा प्रथम भाग षष्ठी कक्षा का वृक्षाः पाठ को पढ़ेंगे एवं जानेंगे। आप सभी उत्तर पुस्तिका एवं कलम को साथ में लेकर बैठिएगा और कठिन शब्दों को उसमें लिखिएगा। आशा है आप सबको ये पाठ अच्छी प्रकार से समझ में आएगा। आइए अब हम इस पाठ के बारे में और विस्तार से जानते हैं। वृक्षः पाठ के शब्दार्थ अथवा कठिन शब्द इस प्रकार हैं। ये शब्दार्थ तीन भाषाओं में दिए गए हैं। पहला संस्कृत भाषा में तथा उनका अर्थ हिंदी और अंग्रेजी भाषा में दिया गया है। पहले शब्द को हम ध्यान से सुनेंगे एवं उसका उच्चारण करेंगे। वने वने अर्थात प्रत्येक वन में। निवसंतः रहते हुए अथवा रहने वाले। रचयन्ति रचते हैं या बनाते हैं। शाखा डालियाँ या टहनियाँ। दोला अर्थात झूला। आसीनः बैठे हुए। विहगाः पक्षीगण। किमपि कुछ भी। कूजन्ति कूकते हैं या कूकती हैं। संततम निरंतर या लगातार। साधु जनाः तपस्वी लोग अर्थात सज्जन पुरुष। इव की तरह पिबंती पीते हैं। स्पृशन्ति स्पर्श करते हैं। नभः आकाश को। शिरसु सिर पर। वहंती ढोते हैं। पयोदर्पणे जलरूपी दर्पण में या आईने में। स्वप्रतिबिंब अपने प्रतिबिंब को अर्थात परछाई को। पश्यन्ति देखते हैं। शब्द अर्थों को जानने का एक कारण यह भी है कि इनको जानने के पश्चात हम पाठ को भली भांति रूप से समझ सकते हैं और जान सकते हैं। आइए हम पाठ प्रारंभ करते हैं। अब पृष्ठ पलटेंगे।
वने वने निवसन्तो वृक्षाः, वनम वनम रचयन्ति वृक्षाः। दोबारा से मैं बोल रही हूँ बच्चे, ध्यान से समझिएगा। वने वने निवसन्तो वृक्षाः, वनम वनम रचयन्ति वृक्षाः। शाखा दोलासीना विहगाः, ते किमपि कूजन्ति वृक्षाः। अर्थात वने वने वृक्ष प्रत्येक वन में निवास करते हैं अथवा रहते हैं। इस प्रकार वृक्ष कई जंगल बनाते हैं। शाखा दोला सीना विहगा, पक्षी शाखा रूपी झूले पर बैठे हैं मानो वृक्ष उनके माध्यम से कुछ कुछ कूक रहे हैं। अब अगले पृष्ठ पर हम आते हैं, पृष्ठ पलटिएगा। पिबन्ति पवनं जलं सततं साधो जना इव सर्वे वृक्षाः स्पृशन्ति पादै पातालं च नभः शिरसु वहन्ति वृक्षाः। अर्थात पिबन्ति पवनं जल जलम सततम। वृक्ष हमेशा वायु और जल पीते हैं। सभी वृक्ष सज्जनों की भांति होते हैं, अर्थात वे सज्जनों के समान हम पर उपकार करते हैं। स्पृशन्ति पादे पातालम च, अर्थात वृक्ष पैरों से अर्थात जड़ों से पाताल को छूते हैं और सिरों पर आकाश को ढोते हैं, अर्थात वे महान हैं और अत्यधिक कार्यभार संभालते हैं। अब अगले पृष्ठ पर आइएगा। पयोदर्पणे स्वप्रतिबिंब कौतुकेन पश्यन्ति वृक्षाः, प्रसार्य स्वच्छ छाया संतरणं कुर्वन्ति सत्कारं वृक्षाः। अर्थात पयोदर्पणे वृक्ष जल रूपी दर्पण में अर्थात आईने में अपना प्रतिबिंब कौतूहल आश्चर्य से देखते हैं। प्रसार्य स्वच्छ छाया संतरणम, वृक्ष अपनी छाया रूपी बिछोने को फैलाकर अर्थात बिछाकर सबका आदर सत्कार करते हैं। बच्चों, आज हमने इस पाठ में वृक्षों के महत्व को जाना तथा हमने ये समझा संस्कृत में संज्ञा शब्दों के लिंग पूर्व निर्धारित होते हैं। अर्थात अकारांत शब्दों में कुछ पुल्लिंग और कुछ नपुंसकलिंग शब्द होते हैं। दोनों के शब्द रूप भिन्न होते हैं। आज हमने इस पाठ में वृक्षाः अर्थात पेड़ों के महत्व के विषय में जाना और समझा कि वे सज्जन पुरुषों के समान हमारी सहायता करते हैं एवं प्रकृति के सौंदर्य को बढ़ाते हैं। आशा है आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।